नमस्कार, मैं रमा भाटी जयपुर से। कविता जब बोलती है शीर्षक के अंतर्गत अपनी कुछ रचनाएँ आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। मेरी पहली रचना है चित्रकार। अब बस करो चित्रकार, कितने रंगों में रंगोगे मुझे। अब बस करो चित्रकार, कितने रंगों में रंगोगे मुझे, अपनी चित्रकारी करोगे और कितना सजाओगे मुझे। और कितना सजाओगे मुझे, अब तो तस्वीर भी बोलने लगी है, जैसे पूछ रही हो। देखो तो सही, कैसी लग रही हूँ मैं। मन करता है निकल जाऊँ इस कैनवस से। मन करता है कि निकल जाऊँ इस कैनवस से और लगा लूँ गले तुम्हें, रंग दूँ तुम्हें भी इन रंगों में और चूम लूँ हाथ तुम्हारा और चूम लूँ हाथ तुम्हारा। अब मैं अगली रचना पेश कर रही हूँ। आँखें तलाशती हैं। समुद्र सी गहरी आँखें, समुद्र सी गहरी आँखें जाने कहाँ खोई हुई, जैसे सारे जहाँ का दर्द समाया है, लगता है ऐसे। जैसे सारे जहाँ का दर्द समाया हो, लगता है ऐसे। कुछ खो गया हो और आँखें तलाशती हैं उन्हें। कुछ खो गया हो और आँखें तलाशती हैं उन्हें, जैसे इंतज़ार हो पिया के आने का, निहार रही क्षितिज के उस पार। जहाँ ढलती हुई शाम खूबसूरत चाँद और सितारे, जहाँ ढलती हुई शाम खूबसूरत चाँद और सितारे, उसकी तन्हा भरी उदासी को दूर करने के लिए झिलमिला रहे हो ऐसे। ए चांदनी तू ही कुछ बोल, ए चांदनी तू ही कुछ बोल, मेरे साजन को काश वो ले जाए मुझे अपने संग चाँद के उस पार, चाँद के उस पार। अब मैं अपनी अगली रचना पेश करूँगी जिसका शीर्षक है एकांत। तन्हाई जब अच्छी लगने लगी, तन्हाई अब अच्छी लगने लगी, दिल को वो रास आने लगी है। तन्हाई अब अच्छी लगने लगी, दिल को वो रास आने लगी है। एकांत अच्छा लगने लगा, मन को वो अब भाने लगा है। शांति महसूस होने लगी, मन अब संभलने लगा है। शांति महसूस होने लगी, मन अब संभलने लगा है। अकेलापन खटकता नहीं, अकेलापन खटकता नहीं, अब आदत सी होने लगी। खुश रहने की सलाह नहीं, खुश रहने की सलाह नहीं, अब वजह ढूँढने लगी हूँ।
खुश रहने की सलाह नहीं, अब वजह ढूँढने लगी हूँ, विचारों में अब बहती नहीं। विचारों में अब बहती नहीं, मन में शांति सी रहने लगी है, मन में शांति सी रहने लगी है। बिना वजह अब होठों पर, बिना वजह अब होठों पर मुस्कुराहट सी आने लगी है। उम्र के इस पड़ाव पर, उम्र के इस पड़ाव पर अब अपने पर ध्यान देने लगी हूँ। घड़ी दो घड़ी अपने पसंद के गीतों को, घड़ी दो घड़ी अपने पसंद के गीतों को लबों से गुनगुनाने लगी हूँ, लबों से गुनगुनाने लगी हूँ। अब मेरी अगली रचना है दरारें। भरती नहीं दरारें, भरती नहीं दरारें कभी दिल की चाहकर भी, लेकिन मुश्किल भी नहीं इन्हें भरना प्यार के विश्वास से। क्यों डालते हैं दिलों में लोग इतनी दरारें, क्यों डालते हैं दिलों में लोग इतनी दरारें, प्यार करके तो देखो, प्यार करके तो देखो, इजहार करो तो ज़रा, दरारें ना पड़ने दें दिलों में कभी, दरारें ना पड़ने दें दिलों में कभी, जिंदा रहें दिलों में सदा। प्यार और मान देने में इतनी हिचकिचाहट क्यों, प्यार और मान देने में इतनी हिचकिचाहट क्यों, ये कोई वस्तु नहीं, एक ने दी और दूसरे को परवाह नहीं। फुर्सत निकालो, कभी दिल में झांको, कभी दिल में झांकने को दुआ दी है खुश रहने की। फुर्सत निकालो, कभी दिल में झांकने की दुआ दी है खुश रहने की। मिटा दो ये दरारें दिलों से, मिटा दो ये दरारें दिलों से, भर दो इन्हें मोहब्बत और प्यार से। ना रखें किसी से शिकवा शिकायत, ना रखें किसी से शिकवा शिकायत, दिलों में हो सिर्फ प्यार ही प्यार। ना पड़े दिलों में कभी फिर दरार, ना पड़े दिलों में कभी फिर दरार। मैं अगली कविता का शीर्षक है कहर। कोरोना के समय में जब इतना कहर आया हुआ था सब पर, सबकी बहुत बुरी हालत थी। उस वक़्त जो सुनते और देखते पढ़ते थे, उस वक़्त मैंने अपनी कुछ रचनाएँ लिखी, जिसमें से एक रचना है कहर, वो आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। कब ख़त्म होगा कहर का सिलसिला, कब ख़त्म होगा कहर का सिलसिला, कब तक रुसवाई होती रहेगी। कब ख़त्म होगा कहर का सिलसिला, कब तक रुसवाई होती रहेगी। अब नहीं सहा जाता ये मंज़र, अब नहीं सहा जाता ये मंज़र, अब नहीं देखे जाते वो आँसू।
अब नहीं सहा जाता ये मंजर, अब नहीं देखे जाते वो आँसू। दर्द है कि थमता ही नहीं, दर्द है कि थमता ही नहीं, श्वासें हैं कि आती ही नहीं। अब तो मोहलत भी नहीं मिलती, अब तो मोहलत भी नहीं मिलती सांसों के खरीदने तक की। साँसें भी हैं थमी हुई, साँसें भी हैं अटकी हुई रहमो करम पर उसकी। जाने कब मौत आ जाए, तलवार है सिर पर लटकी हुई। कहीं बेटा बैठा माँ का शव लिए, कहीं बेटा बैठा है माँ का शव लिए, कहीं पिता बैठे हैं बेटे का शव लिए। जमा पूंजी लुटाकर भी, जमा पूंजी लुटाकर भी नहीं नसीब है शमशान। जमा पूंजी लुटाकर भी नहीं नसीब हो रहा शमशान भी। लील गया लाखों को ये कहर भी, लील गया लाखों को ये कहर भी, छिन गई घरों की अब रौनकें भी। सड़कें भी सूनी हो गईं अब, बैठे हैं डरे हुए बंद घरों में सब। इस बेशकीमती जीवन को हमें बचाना होगा, इस बेशकीमती जीवन को हमें बचाना होगा, लापरवाही छोड़ खुशियों को घर पर लाना होगा, खुशियों को घर पर लाना होगा। अब एक गज़ल रूपी में रचना है। आज वो आकर के गए हैं, आज वो आकर के गए हैं, रिश्ता निभा कर के गए हैं। सोचा था नहीं बोलूँगी उनसे, पर वो प्यार जता कर के गए हैं। सोचा था नहीं बोलूँगी उनसे, पर प्यार जता कर के वो गए हैं। सखी आँख से बह रहे थे आँसू, सखी आँख से बह रहे थे आँसू, दिलासा दिला कर के गए हैं। वादा किया है संग निभाने का, वादा किया है संग निभाने का, अब आशा दिला कर के गए हैं। गिला तो बहुत था, गिला तो बहुत था उनसे, मगर वो विश्वास दिला कर के गए हैं। प्रेम करेंगे ज़िंदगी भर मुझको, प्रेम करेंगे ज़िंदगी भर मुझसे, अब एहसास करा कर के गए हैं। अब ना होंगे जुदा कभी हम, अब ना होंगे जुदा कभी हम, अपने हृदय से लगा कर के गए हैं, अपने हृदय से लगा कर के गए हैं।
एक छोटी सी रचना है, धूप छाँव। ये धूप, ये छाँव ये छाँव, ये धूप, यही है जीवन का रूप। जैसे नदी में डोलती नैया, जैसे नदी में डोलती नैया, मल्हा है उसका खेवैया। जैसे नदी में डोलती नैया, मल्लाह है उसका खेवैया, संभालता है पतवार भी, संभालता है पतवार से जैसे नैया रूपी जीवन को संभालना है हमें ऐसे, संभालना है हमें ऐसे। अब मैं अपनी एक और रचना पेश करूँगी। अहम। अभी तो हम संभले भी नहीं अपने प्रियजनों को खोने का गम। अभी तो हम संभले भी नहीं अपने प्रियजनों को खोने का गम। बिछड़ गए कोई माँ बाप से, कोई अपने बच्चों से। घर घर में गमों ने डेरा जमा लिया, अभी तो उभर भी ना पाए थे हम उन दुखों के साए से। फिर प्रकृति ने अपना कहर बरपाया, फिर प्रकृति ने अपना कहर बरपाया, कहीं बारिश में बह गए घर, हजारों लोग हो गए बेघर। टूट गए बाँध, खिसक गई चट्टाने, टूट गए बाँध, खिसक गई चट्टाने, लील गई हजारों जिंदगियाँ, कितना दर्दनाक होता है वो मंजर। लील गई हजारों जिंदगियाँ, कितना दर्दनाक होता है वो मंजर। फिर भी इंसान समझ ना पाया, फिर भी इंसान समझ ना पाया, ना बन पाया अपनों का हमसाया। अभी भी अपनी ही मैं में जिया, अभी भी अपनी ही मैं में जीता, झुकना ना अभी भी सीख पाया। अब वो कुछ संभल ना इंसान, अब जो कुछ, अब तो कुछ संभल जा इंसान, छोड़ दे अपने इस अहम को। अब तो कुछ संभल जा इंसान, छोड़ दे अपने इस अहम को। अब तो कुछ सीख ले, अब तो कुछ सीख ले प्रकृति के इस कहर से, प्रकृति के इस कहर से। धन्यवाद आप सबका।